नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में मैं advocate piyush mittal आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं, जहां मिलती है आपको सही legal नॉलेज और सही legal advice. दोस्तों, यदि हस्बैंड वाइफ के बीच में डिस्प्यूट हो जाता है जिसके चलते पत्नी के द्वारा 498A का केस फाइल किया जाता है और इसी दौरान डाइवोर्स केस में कोर्ट के द्वारा पति पत्नी की मैरिज को नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाता है, यानी कि अमान्य घोषित कर दिया जाता है, तो क्या 498A के केस में पति और ससुराल वालों को सजा हो सकती है, पनिशमेंट हो सकती है? क्या 498A के केस में कन्विक्शन हो सकती है? दोस्तों, आज हम इसी पॉइंट पर बात करेंगे और बात करेंगे ऑनरेबल Supreme Court की लेटेस्ट Judgement के बारे में, जहां पर Supreme Court के सामने एक ऐसा ही मामला आया जिसमें कि पत्नी के द्वारा 498 का केस किया गया था और उसी दौरान पति पत्नी के डाइवोर्स केस में कोर्ट के द्वारा मैरिज को ही नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया गया। तो ऑनरेबल Supreme Court का ऐसे में क्या कहना था, क्या 498A के केस में कन्विक्शन की जा सकती है? तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ऑनरेबल Supreme Court के द्वारा 498A के मामलों पर यह एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही लेटेस्ट Judgement है। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा करके ऑल का बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। इनकेस आपकी कोई भी legal समस्या है, legal क्वेरी है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। यदि आप मुझसे अर्जेंटली बात करना चाहते हैं, कनेक्ट करना चाहते हैं, तो आप कॉल मी फोर ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं या ईमेल से भी मुझसे वन टू वन सेशन की अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो चलिए वापस अपने टॉपिक के ऊपर चलते हैं और जानते हैं 498A के रिगार्डिंग ऑनरेबल Supreme Court की लेटेस्ट Judgement के बारे में। दोस्तों, ये Judgement ऑनरेबल Supreme Court के द्वारा 9 फरवरी 2023 को प्रोनाउंस की गई थी और इसका टाइटल है पी शिवा कुमार वर्सेस स्टेट। दोस्तों, इस केस में पति पत्नी की मैरिज सन 2023 में होती है और शादी के बाद दोनों के आपस में झगड़े शुरू हो जाते हैं। झगड़ों के कारण दोनों एक दूसरे से अलग-अलग रहने लग जाते हैं। इसके बाद पत्नी के द्वारा 498A और दहेज प्रताड़ना को लेकर के एक कंप्लेंट फाइल की जाती है, जिसके बेसिस पर पति, सास, ससुर और देवर के अगेंस्ट 498A और डॉरी प्रोहिबिशन एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज कर ली जाती है। केस में ट्रायल चलता है और ट्रायल कोर्ट के द्वारा सभी आरोपियों को, यानी कि पति और बाकी ससुराल वालों को 498A और दहेज प्रताड़ना के आरोपों से बाइज्जत बरी कर दिया जाता है, यानी कि सभी को अक्विट कर दिया जाता है। लेकिन इसके बाद राज्य सरकार द्वारा और पत्नी के द्वारा हाई कोर्ट में अपील की जाती है, रिवीजन फ़ाइल की जाती है। हाई कोर्ट के द्वारा अपील में ट्रायल कोर्ट के फैसले को पलट दिया जाता है और पति, सास, ससुर इन तीनों को 498A और डॉरी प्रोहिबिशन एक्ट के लिए दोषी करार दिया जाता है और सजा सुनाई जाती है। इसके बाद पति और ससुराल वालों के द्वारा हाई कोर्ट के ऑर्डर को ऑनरेबल Supreme Court में चैलेंज किया जाता है। दोस्तों, Supreme Court के सामने पति के वकील का कहना था कि इस केस में पति पत्नी की मैरिज को हाई कोर्ट के द्वारा सन 2021 में नल एंड वॉइड डिक्लेयर किया जा चुका है, यानी कि अमान्य घोषित किया जा चुका है। और क्योंकि पत्नी पत्नी ही नहीं रही है, इस करके पति को 498A के केस में कन्विक्ट नहीं किया जा सकता, सजा नहीं सुनाई जा सकती। दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court पति के पक्ष से बिल्कुल सहमत था। ऑनरेबल Supreme Court का कहना था कि यदि पति पत्नी की marriage null and void declare की जा चुकी है तो ऐसे में 498A IPC के केस में पति और ससुराल वालों को सजा नहीं की जा सकती, क्योंकि पत्नी अब पत्नी ही नहीं रही है। डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट यानी कि दहेज प्रताड़ना के आरोपों के बारे में Supreme Court का यह कहना था कि ट्रायल कोर्ट में एविडेंस के दौरान ये कहीं भी साबित नहीं हुआ कि पत्नी पर किसी भी तरह का दहेज के लिए अत्याचार किया गया हो। इस तरह से ऑनरेबल Supreme Court का मानना था कि ट्रायल कोर्ट के द्वारा सही निर्णय दिया गया था, जिसमें पति और ससुराल वालों को 498A और दहेज प्रताड़ना के आरोपों से बरी किया गया था। ऑनरेबल Supreme Court के द्वारा पति और ससुराल वालों की अपील को एक्सेप्ट किया गया, हाई कोर्ट के ऑर्डर को सेट असाइड किया गया और पति और ससुराल वालों को 498A दहेज प्रताड़ना के आरोपों से मुक्त किया गया, अक्विट किया गया। दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court की इस Judgement से, इस केस से बिल्कुल क्लियर हो गया है कि यदि पति पत्नी के बीच में मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट हो जाता है, जिसके चलते पत्नी के द्वारा 498 का केस फ़ाइल कर दिया जाता है, लेकिन इन द मीन टाइम यदि पति पत्नी की मैरिज ही नल एंड वॉइड डिक्लेयर की जाती है, अमान्य डिक्लेयर कर दी जाती है, तो 498A के केस में पति या उसके परिवार वालों को सजा नहीं सुनाई जा सकती, उन्हें कन्विक्ट नहीं किया जा सकता। दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट Judgement है। इस Judgement का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर के आप इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं और अपने केस के फैक्ट्स के अनुसार यूज भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपकी कोई legal समस्या है, legal क्वेरी है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगली बार मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।